आकर चमकने वाली DWULOK की पुत्री उषा दिखने लगी है। वह महान अंधकार को प्रकाश से हराती है। उत्तम नेतृत्व करने वाली यह उषा प्रकाश करती है। सूर्य एकदम अपनी किरणों को फैलाता है। उदय होने के बाद आकाश में ग्रह नक्षत्र प्रकाश फैलाते हैं। हे उषे, तेरे और सूर्य के प्रकाश होने के बाद अन्न से हम युक्त हों। हे अश्विनौ देवो, इस स्वर्ग की इच्छा करने वाली प्रजाएँ सबको बसाने वाले तुम्हें सहायता के लिए बुलाती हैं। हे अपनी शक्ति से निवास करने वाले देवों, यह स्तुति करने वाला संरक्षण के लिए तुम्हें बुलाता है, क्योंकि तुम ही प्रत्येक प्रजाजन के पास जाते हो। हे नेताओं, अश्वदेवों, तुम विलक्षण भोजन देते हो। स्तुति करने वाले को तुम प्रेरित करते हो। तुम एक विचार से रथ को इधर रोको और यहाँ मीठा सोम रस पियो। यहाँ चौथा खंड समाप्त हुआ। पंचमः खंडः। इस सोम रस के पुराने तेज को याद करके तेजस्वी और हजारों इच्छा पूर्ण करने वाले ज्ञानवर्धक रस को ज्ञानी गण तैयार करते हैं। यह सोम सूर्य के समान सबको देखने वाला है। यह जल के पात्रों में छाना जाता है। उसी प्रकार DWULOK तक यह सात धाराओं में बहता है। यह पवित्र होने वाला सोमरस सब भुवनों पर सूर्य देव के समान प्रकाशित होता है। हरे रंग का यह सोम पहले से ही देवों के लिए निचोड़कर छलनी से छाना जाता है। प्राचीन स्तोत्रों की सहायता से यह प्रकाशमान ज्ञानी सोम देवों के लिए ब्राह्मणों द्वारा बढ़ाया जाता है। पहले यह रस बर्तन में निचोड़ा जाता है और बाद में छलनी से छाना जाता है। यह शब्द करता हुआ देवों को मानो यज्ञ में बुलाता है। हे सोम, पास में बैठने वालों को समझाकर बता और शत्रु को भय हो ऐसा कर तथा धन हमें दे। सोमरस निकालने के बाद पानी में मिलाया जाता है। शत्रु के नाश करने वाले गाय के दूध से मिले हुए सोमरस के पास देव जाते हैं। हे याजकों, देवों के लिए यज्ञ करने की इच्छा करने वाले यजमान की अपेक्षा छाने जाने वाले इस सोम के लिए सामगान करो। यहाँ पांचवां खंड समाप्त हुआ। षष्ठः खंडः। ज्ञान बढ़ाने वाले ये सोमरस जिस प्रकार वन में भैंसे जाते हैं, उसी प्रकार पानी में मिलाए जाते हैं। भूरे रंग के ये सोमरस पानी की धारा के साथ पात्र में गौदूध रूपी अन्न के साथ मिलाए जाते हैं। सोमरस निचोड़ने के बाद इंद्र, वायु, मरुत, विष्णु इन देवों को प्राप्त हों। हे सोम, तू देवों को देने के लिए पानी में जिस प्रकार नदियाँ पानी से भरी जाती हैं, उसी प्रकार मिलाया जाता है। आनंद देने वाले पदार्थों के समान तू उत्साह बढ़ाने वाला है। इस सोम रस को दूध में मिलाओ, बाद में इस मीठे रस को रखने के बर्तन में अच्छी तरह भरो। प्रिय पुत्र के समान शुद्ध होने वाला यह स्वच्छ सोमरस बर्तन में छाना जाता है। उस इस सोम को जल में हाथों से जिस प्रकार वेगवान रथ को संग्राम में ले जाते हैं, उसी प्रकार मिलाते हैं। आनंद बढ़ाने वाले ये सोमरस निचोड़े जाने के बाद हविष्यान्न देने वाले हमारे यश के लिए सहायक होते हैं। और यह सोम हंस जिस प्रकार अपने समूह में जाता है, उसी प्रकार सबकी बुद्धि को वश में करता है। घोड़ा जिस प्रकार पानी में घुसता है, उसी प्रकार यह गाय के दूध में मिलाया जाता है। इस हरे रंग के सोम को त्रित ऋषि की अंगुलियाँ इंद्र के पीने के लिए पत्थरों से कूटती हैं। हे सोम, देवों से मिलने की इच्छा करने वाला तू धारा से छनता जा। शब्द करता हुआ छलनी से चारों ओर बाहर गिरता है और बाद में तेरे मीठे रस की धारा बाहर गिरने लगती है। इच्छा करने के योग्य यह हरे रंग का सोम स्तुति करने वालों को वीर पुत्रों सहित यश को देकर रमणीय छलनी से छाना जाता है। निचोड़े जाने वाले इस अन्न रूपी सोम के बदले में तेरे हीन वचन को मनुष्य न सुने। हे याजकों, अयोग्य कुत्ते को जिस प्रकार भृगु ने अयोग्य यज्ञ को दूर किया था, उसी प्रकार दूर करो। यहाँ छठवां खंड समाप्त हुआ। इति द्वितीयोध्यायः। द्वितीय अध्याय, इंद्र देवता। इस द्वितीय अध्याय में आए हुए इंद्र के गुण इस प्रकार हैं। विश्वासाहः, सब शत्रुओं को हराने वाला, शतक्रतुः, सैकड़ों उत्तम कर्म करने वाला, मनुष्यों में अत्यधिक महान, शत्रुओं को फाड़ने वाला, जिसे बहुत लोग अपनी सहायता के लिए बुलाते हैं, बहुत के द्वारा प्रशंसित, प्रशंसनीय, स्तुत्य, सनातन काल से जिसकी प्रशंसा होती आई है, सबको चलाने वाला, सबों को अपने कार्य में प्रवृत्त करने वाला, बहुत धन और अन्न देने वाला, लाल रंग के घोड़े अपने पास रखने वाला, उत्तम दान देने वाला, श्रेष्ठ धन जिसके पास हैं, हमेशा रहने वाला धन जिसके पास हैं, हित करने वाले धनों को जो अपने पास रखता है, द्युलोक में रहने वाला, द्युलोक में तेजस्वी, अन्न और बल देने वाला, अन्न और बल जिसके पास भरपूर है, जो गायों का पालन करता है, गायें जिसके पास हैं, निवास कराने वाला, धनवान, आठ वसु जिसके पास हैं, आठ वसु आपः, ध्रुवः, सोमः, धरः, अनिलः, प्रत्यूषः और प्रभासः। वसु के अर्थ मिष्ट, मीठा, धन, रत्न, सुवर्ण, उत्तम, जल, घृत, किरण, धनवान, सोना पास में रखने वाला, सोने का दान करने वाला, वज्र का उपयोग करने वाला वज्रधारी, आनंदित जिसके पास आनंद है, जिसके पास सब प्रकार की संपत्ति और ऐश्वर्य हैं, जो अपनी शक्ति से सुप्रसिद्ध है, जिसकी इंद्रियाँ शक्तिशाली हैं, शक्ति के कारण पूजा जाने वाला, शत्रुओं के टुकड़े करने वाला, शत्रुओं को मारने में प्रवीण, अपने प्रकाश को कम न करने वाला, किरणों को चारों ओर फैलाने वाला, जिसके सींगों का बल कम नहीं होता, मजबूत और बड़े हाथों वाला, मजबूत हाथों वाला वह इंद्र तेजस्वी, अनेक प्रकार के और ग्रहण करने योग्य धन हमें देने के लिए दाएँ हाथ में लेता है। पराक्रम के अनेक कार्य करने वाला, देने के लिए बहुत सा धन अपने पास रखने वाला, बहुत धनवान, मजबूत शरीर का संरक्षण के अनेक साधन वह इंद्र अपने पास रखता है, यह हमें मालूम है। बलवान, बैल के समान सामर्थ्यवान, धन देने की इच्छा करने वाले तुझे देव और मनुष्य रोक नहीं सकते। अपने संरक्षण की इच्छा करने वाले मूर्ख लोग तुझे न दबाएँ। ज्ञान से द्वेष करने वाले की तू सहायता मत कर। निर्भय न डरने वाला, अनेक धनों का स्वामी, स्तुत्य हे शूर इंद्र, तेरी भुजाएँ धन रखने वाली हैं। अत्यंत बलवान बलवान वीर इंद्र को अपने संरक्षण के लिए बुलाते हैं। बहुतों के पास सहायता करने के लिए जाने वाला, नेता आगे चलने वाला, अपने पुराने घर से बहुतों की सहायता के लिए जाने वाला नेता इंद्र को मैं अपने संरक्षण के लिए बुलाता हूँ। जिस इंद्र को तेरे पूर्वजों ने सहायता के लिए बुलाया था, वह इंद्र महान है, बढ़ाने वाला, शक्ति का विकास करने वाला, संकटों से पार पहुँचाने वाला, कीर्तिमान, यशस्वी, पानी में रहने वाले, शत्रुओं को जीतने वाला, बलवान, सामर्थ्यवान, सुख के समय पास रहने वाला, उन्नति कराने में मित्र के समान बलवान इंद्र को अन्न का दान होने वाले यज्ञ में बुलाता हूँ। हजारों संरक्षण के साधनों के साथ वह इंद्र आता है। वह इंद्र लाभ होने के लिए धन मिलने के समय और बुद्धि के काम करने के समय अन्न के साथ हमारी तरफ आता है। हे मित्रों, प्रत्येक लाभ के काम करने के समय, प्रत्येक युद्ध के समय अत्यंत बलशाली इंद्र को संरक्षण के लिए हम बुलाते हैं। हे मित्रों, आओ बैठो और इंद्र के गुणों का गान करो। यज्ञ में बहुत धनों के स्वामी ऐसे इंद्र के गुणों का वर्णन करो। इस प्रकार इंद्र के श्रेष्ठ गुणों का वर्णन इस मंत्र में आया है। शौर्य, वीर्य, युद्ध, कौशल्य, लोगों की सहायता करने की तैयारी, जनता के हित करने की तत्परता इत्यादि सद्गुण इन वर्णनों में आए हैं। पर केवल इंद्र शूर हैं, इतना पढ़ने का कुछ भी उपयोग नहीं जब तक कि वह शूरता अपने में न लाई जाए। वेदों ने जो धर्म बताए हैं उनका उपयोग तभी हो सकता है जब उनके अनुसार आचरण किया जाए। अग्नि देवता बल कम न करने वाला, उत्साह कम न करने वाला, शरीर में गर्मी के रहने तक ही इस शरीर में बल रहता है। शरीर के ठंडे होते ही इसकी हलचल बंद हो जाती है। इससे यह ज्ञात हो जाएगा कि अग्नि किस प्रकार बल को आधार देने वाला है। प्रगतिशील, प्रिय और चैतन्य उत्पन्न करने वाला, अमर, नष्ट न होने वाला, उत्तम हिंसा रहित कार्य करने वाला, विश्व का दूत, हवन में डाले गए पदार्थ को सब जगह पहुँचाने वाला, उत्तम ज्ञानी, पूज्य, उत्तम संयमी, उत्तम आहुति जिसमें पड़ती है, देवों को लाने के लिए शीघ्र जाता है, इस अग्निदेव को धन से प्राप्त होने वाले ऐश्वर्य मिलते हैं। वह तेजस्वी लाल रंग के घोड़ों को अपने रथ में जोड़ता है। इतने गुण अग्नि देवता के इस अध्याय में आए हैं।